तलाक के बाद गुजारा भत्ता दिया जाना चाहिए इसकी पैरवी करते वे बुद्धवार को सुप्रीम कोट ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया है देश की सर्वोच अदालत ने कहा है कि शाह बानो फैसले को रद्ध करने को प्रात्मिक्ता देनी चाहिए तलाक के केस में गुजारे भत्ते को लेकर हुई सुनवाई के दोराण सुप्रीम कोट ने ये फैसला सुनाया है कोट ने कहा है कि मुसलिम महिला आप्राधिक प्रक्रिया सनिता यानि कि CRPC की धारा 125 के तहत अपने पती से गुजारा भत्ता मांग सकती है और ये बात सभी महिलाओं पर लागू होती है चाहे वो किसी भी धर्म की हो परस्नल लोग के आधार पर जो कानून है उसके तहर तलाक हो जाने के बाद 90-100 दिनों की इद्द यानि की एकांद वास की अवधी तक ही मुसलिम महिलाएं अपने एक्स हस्बेंड से गुजारा भत्ता पाने की हगदार है जस्टिस बीवी नागरतना और ओक्स्टिन जोर्ज मसी की पीट केस फैसले से वैसी महिलाओं में जीवन में उमीद की किरन जगी है जिनने तलाक के बाद उनके हाल पर छोड़ दिया जाता था लेकिन अब ये मुसलिम महिलाएं अपना हक अपना अधिकार ले सकती हैं उन्हें गुजारा भत्ता देना ही पड़ेगा